NEET यूजी के डेटा को आज NTA ने अपलोड कर दिया है। अब देश भर के आप किसी भी हिस्से में अगर हैं तो एक कंप्यूटर खोलकर आप देश के किसी भी हिस्से के परीक्षा केंद्र पर कितने बच्चे बैठे हैं और उन बच्चों के कितने नंबर रहे हैं, इसकी जानकारी आप ले सकते हैं। और ये जानकारी तब NTA ने दी है जब Supreme Court ने उनको फटकार लगाई है और Supreme Court ने उनको निर्देश दिए हैं कि आप इस तरीके की जानकारी को सार्वजनिक करिए। NTA को अभी ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप जानकारी देंगे तो उससे आपके ऊपर में कम से कम सवाल उठेंगे और जब आप ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियों को छुपाएंगे तो आप पर ज़्यादा से ज़्यादा सवाल उठेंगे। अब NEET ने ये जानकारी जो है वो डेटा दिया है। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आखिर इस डेटा को कैसे देख सकते हैं आप, और मैं देखूंगा इस डेटा को खास तौर पर झज्जर में बहादुरगढ़ का जो हरदयाल पब्लिक स्कूल है, जिसके बारे में तमाम सारी खबरें आई, और हरदयाल पब्लिक स्कूल से ही जो चार छात्र हैं उन्होंने 720 में से 720 नंबर NEET की परीक्षा में हासिल किए थे। आइए हम उसको समझने की कोशिश करेंगे कि अभी हरदयाल जो पब्लिक स्कूल है उसमें NEET की परीक्षा कितने लोगों ने दी है और कितना नंबर उनको मिला है। तो ये आप देखिए, ये डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन में आप पहले जाइए, national eligible cum national eligibility cum entrance test UG. अब यहाँ पर इस तरीके से आप NEET UG result 2024 को क्लिक कर सकते हैं। इसको जैसे ही आपने क्लिक किया तो यहाँ पर स्टेट आ जाएगा। आप स्टेट में चूंकि हमें देखना है हरदयाल पब्लिक स्कूल का, तो आप इसमें जाइए। ये हरियाणा स्टेट है। हरियाणा स्टेट में हरदयाल पब्लिक स्कूल जो है वो झज्जर ज़िले में पड़ता है और झज्जर ज़िले में ये आप देखिए कि हरदयाल पब्लिक स्कूल को हमने खोल लिया। ये सेंटर, जिस सेंटर की सबसे ज़्यादा चर्चा हुई है, और इसी सेंटर के चार लोग जो है वो ग्रेस मार्क मिलने से 720 में से 720 नंबर उनको मिला था। अब आप देखिए ये खुल गया। ये आप देखिए हरदयाल पब्लिक स्कूल झज्जर का सेंटर खुला है। यहाँ पर सबसे पहले हम ये पता कर लेते हैं कि इस सेंटर पर चार सौ चौरानबे छात्रों ने परीक्षा दी। चार सौ चौरानबे छात्रों ने परीक्षा दी और मैंने जो डेटा का एनालिसिस किया है उसमें मैंने ये पूरा डेटा अभी मैंने इसको निकाला था, तो चार सौ चौरानबे छात्रों ने जो हरदयाल पब्लिक स्कूल में परीक्षा दिया उसमें आज की तारीख में 500 से ऊपर 33 छात्र हैं। ये बात, इस बात की जानकारी कैसे मिली मुझे? मैंने इस डेटा को देखा क्योंकि इसमें जो है सीरियल नंबर एक और ये मार्क्स लिखे हुए हैं, तो ये मार्क्स से मैंने देखा कि इसमें 500 से ऊपर 33 स्टूडेंट के मार्क्स आए हैं और 600 से ऊपर केवल आठ छात्र हैं। तो ये आप देख सकते हैं और 700 से ऊपर किसी भी छात्र के इसमें अंक नहीं है। तो यानी अब आप सोचिए कि अगर ये गड़बड़ी उजागर नहीं होती, इस बार नंबर अगर नहीं बताया गया होता तो ये गड़बड़ी उजागर नहीं हो सकती थी कि ग्रेस मार्क देने से इसी सेंटर के चार छात्रों ने 720 में से 720 नंबर वो लाए। और जब ग्रेस मार्क को हटा दिया गया, तब आप देखिए कि एक भी छात्र के नंबर 700 से ऊपर नहीं गए हैं, यानी 600 से ऊपर मात्र जो है वो आठ छात्र के नंबर हैं। तो इससे ये पता लगा कि जब हम ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियां देते हैं तो अगर उसमें कुछ गड़बड़ है तो उसके पता लगने की जो संभावना होती है वो ज़्यादा होती है। इसीलिए ये कहा जाता है बार-बार कि आप जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दें। अब तमाम सारे शिक्षक और छात्र जो पटना, गोधरा, बेलगामी ऐसे जो परीक्षा केंद्र हैं जहां पर तमाम सारी संदेह की दृष्टि जाती है, वहां पर भी शिक्षक आकलन कर रहे हैं। Supreme Court के निर्देश से अब NTA को होश आया है कि कम से कम अपनी जो सूचनाएं हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए उपलब्ध कराएं, तभी आप पर कम से कम सवाल उठेंगे। दिल्ली से संजय कौशिक के साथ रवीश रंजन शुक्ला, NDTV India.